प्रदेश में तीसरे चरण के चुनाव के लिए आज शाम से प्रचार थम जाएगा, जिसको लेकर राजनीतिक दलों के स्टार प्रचारकों ने आज पूरी ताकत झोंक दी है। इसी क्रम में जालौन में आज बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष ने जनसभा की। उरई के राजकीय इंटर कॉलेज में जनसभा को संबोधित करते हुए उन्होंने सपा, बसपा व कांग्रेस पर जमकर निशाना साधा। वहीं उन्होंने लोगों से बीजेपी प्रत्याशी गौरीशंकर वर्मा को वोट देने की अपील की। जनसभा को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि सपा सरकार गुंडे माफियाओं की सरकार थी, इस सरकार में अत्याचार होता था। प्रदेश में योगी सरकार बनने के बाद कानून का राज कायम हुआ है, गुंडे माफिया भाग खड़े हुए हैं। उन्होंने कहा कि अयोध्या में राम मंदिर सपा, बसपा और कांग्रेस के कारण 26 साल तक नहीं बन सका, लेकिन बीजेपी सरकार में अब मंदिर के निर्माण का कार्य शुरू हो चुका है। उन्होंने कहा कि प्रदेश में सरकार बनते ही बालिकाओं को स्कूटी, छात्रों को लैपटॉप और किसानों को सम्मान निधि दी जाएगी। उन्होंने लोगों से बीजेपी प्रत्याशी को जिताने की अपील की।